हलो एब्रीवन तो चरिया आज हम बनाते हैं मटर पनी तो उसके लिए में पहले चाहिए मटर पनी तमाटर कुछ हरी मिर्च एक अद्रक का तुकड़ा एक प्याज थोड़ा से धनिया मखाने और काजू मखाने और काजू को हम पानी में विगो देंके यहां पे एक मिक्सर ग अजरि मिर्ची को काट लिया है और ठमाटर को कट कर लिया है और अध्रका तुक्रणा डाल के इसको ग्राइंद कर लेंगे यहोरी बन जाएगी तो अब यहां पर हमें कडाई लीए है उसमें डाला है आयल horns इसमें हम अपना पनीर फ्राइब करेंगे पनीर को आपनी क्यूब्स की शेप पे कट कर लेना है और इसको अच्छे से फ्राइब करना है पनीर को फ्राइब करेंगे अच्छे से एंड इसमें उपर से हमने डाली है थोड़ी सी काली विर्च लालमिज हल्की सी हल्दी और इन मसालों के साथ हमने अपने पनीर को फ्राइ कर लिया है पनीर फ्राइ हो चुका है चलिए अब इसको भाड़ निकाल लेते हैं इसी कड़ाई में अब हम थोड़ा सा और ओल एड करेंगे और इसमें डालेंगे कुछ मसाले जैसे की जीदा तेज पत्ता और दाल चीनी बहुत थोड़ी सी यहां हमने डाल दी है प्यास की प्योरे हमने जो बड़ी प्यास ली थी उसको भी कट करके उसकी प्योरे बनाएती और इसको अच्छे से भूनेंगे अच्छे से कुक करेंगे इस प्योरे को तो इसमें हम डारेंगे लाल मिर्च खल्दी पाउडर धनिया पाउडर जरा मसाला और इसको मिक्स करेंगे अब हम इसमें डाल देंगे हमारी टमाटो प्योरे सारे मसाले के साथ इसको मिक्स करेंगे अच्छे से और इसको कुक होने देंगे अब डाला है हमने थोड़ा ता किश्मीरी लाल मिर्च पाउडर हलका सा नॉर्मल लाल मिर्च पाउडर मेची पौौरर आप अपने अकॉडिंग कर सकते हैं जैसा आपको चाहिए जैसा आपको pulky चाहिए हमारी प्यूरे अच्छे से कूख और एए अब हमने इसमें डाल दिया है नमख अच्छे से हमें अपनी प्योरिक को पकाना है यहां चलिए इसको कवर कर देते हैं लिप से चलिए लेट हटा कर देखते हैं यह रिखिया हमारे प्योरिक को खोर रही है अच्छे से अब इसमें हम डाल देंगे मटर अब अच्छे से मिक्स करेंगे मटर को मसाले के साथ और इसको थोड़ दिन धक कर पकाएंगे ताकि मटर भी हमारी अच्छे से कुखो जाए यह देखिए अब अच्छे से कुखो चुका है अब इसमें हमने डाला है जो हमने मखाने और काजू भीगोई थी ना उसकी प्यूरे इसको पीस लिया था हमने और इसको डाला है काजू और मखाने की जो प्यूरे हमने डाली है इससे हमारे पनीर में बहुत ही रिच टेस्ट आएगा जो कि इसको बहुत ही जादा टेस्टी बनाएगा जो स्पाइसिस है इसको आप अपने अकोर्डिंग भी डख सकते हैं कि मैं hijम भी लइए अपनी अपनी लेवी में उसको थोड़े अब गगा इसको अच्छे से उ खोज़ चुकि है अब इसमें डालेंगे पनीर और आपनीर की रेसिपी बहुत ही टीसफंी बनती है आप लोग एक बार जलू ट्राइ कीजेगा आपके घर में बच्चे बड़े सब बहुत ही मन से खाएंगे मटड़ पनी एन मटड़ पनी तो हेल्दी भी है साथ में तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे पानी की कॉंटिटी भी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं आपको जितनी भी कंसिसंसी चाहिए पनी की जैसा भी आपको पसंद हो घर में और यह मटड़ पनी देखिए हमारा और मॉस्ट रड़ी हो चुका है अच्छे से चलिए थोड़े इसको और कुप कर लेते हैं तो यहां हमने लिट से कवर कर दिया है और देखिए हमारा पनी अच्छे से कुख हो चुका है अब इसमें डालेंगे उपर से हम कस्तूरी मेती और अच्छे से मिक्स कर देंगे उपर से हरा धनिय डालके गार्निश करेंगे इसको और हमारा मटड़ पनी यह बनकर तयार है आप एक बोल में इसको सर्फ कर लीजे एंड सबको खिलाएगे आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक कीजेगा वीडियो को शेयर कीजेगा एंड कमेंट करके जरूर बताएगा कि आपको नेक्स्ट वीडियो कि टिश्की चाहिए थैंक्स वर वाचेंग